नमस्कार। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की प्रस्तुति हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने आज शिमला से मंडी जिला के जनप्रतिनिधियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बातचीत की। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि देश के विभिन्न राज्यों से रेड जोन के रूप में चिन्हित क्षेत्रों से प्रदेश में आने वाले लोगों को संस्थागत क्वारंटीन में रखने के लिए राज्य सरकार ने पर्याप्त प्रबंध किए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में 3,627 लोगों को संस्थागत क्वारंटीन में रखा गया है और उन्हें स्वास्थ्य जांच सहित सभी सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं। राज्य में नवासी हजार दो सौ तिरानवे लोगों को होम क्वारंटीन में रखा गया है। मुख्यमंत्री ने लोगों से आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने का आग्रह करते हुए कहा कि इससे उन्हें कोविड 19 के संबंध में जानकारी प्राप्त करने में मदद मिलेगी। प्रदेश में अभी तक ग्यारह लाख अड़तालीस हजार तीन सौ सत्तासी लोगों ने अपने मोबाइल फोन पर यह ऐप डाउनलोड की है। श्री जयराम ठाकुर ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सुनिश्चित करने का आग्रह करते हुए कहा कि लोगों को प्रदेश में रह रहे प्रवासी मजदूरों को भोजन एवं आवास उपलब्ध करवाने के लिए आगे आना चाहिए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों के नाम संदेश में कहा।
प्यारे प्रदेशवासियों, आज लॉकडाउन थ्री का जो कोरोना के खिलाफ इस लड़ाई लड़ने के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया था, उसका अंतिम दिन है। लेकिन उसके बावजूद भी हम इस बात को अनुभव कर रहे हैं कि पूरे देश भर में कोरोना वायरस के बहुत सारे मामले इन दिनों में आए हैं और इस बात को हमको भी स्वीकार करना होगा कि हिमाचल प्रदेश में भी पिछले कुछ दिनों से कोरोना वायरस के मामलों में बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने सभी प्रदेश के मुख्यमंत्रियों से बातचीत करने के पश्चात एक निर्णय लिया है कि कोरोना वायरस के खिलाफ इस लड़ाई को और ज़्यादा गंभीरता के साथ लड़ने की आवश्यकता है और लॉकडाउन अभी पूरे देश भर में समाप्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसी परिस्थिति अभी तक नहीं आई है। लॉकडाउन थ्री जीरो समाप्त हो रहा है और आप सबका उसमें बहुत बड़ा सहयोग रहा। कल से लॉकडाउन फोर जीरो की शुरुआत हो रही है और हिमाचल प्रदेश में हमने तय किया कि हम अभी भी कर्फ्यू ही लागू रखेंगे और ये कर्फ्यू जहां हिमाचल प्रदेश की बात है, ये 31 मई तक जारी रहेगा। मैं आप सबका आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि इस दौरान जहां हिमाचल प्रदेश में हमने कर्फ्यू लागू रखा था और उस कर्फ्यू का पालन करते हुए जो भी दिशा निर्देश प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार से आप तक पहुंचे, आपने उनका पालन किया है। हम हिमाचल प्रदेश में इस बात को महसूस कर रहे हैं कि कोरोना वायरस के कुछ मामले पिछले दिनों में जो बढ़े हैं, उसमें जो प्रदेश से बाहर हमारे भाई बहन रहते थे, बच्चे रहते थे, वो हिमाचल प्रदेश में आए हैं। वो बहुत संकट के दौर में से गुजर रहे थे।
और स्वाभाविक रूप से जहां से उनका आना हुआ है उन इलाकों में, उन प्रदेशों में कोरोना वायरस के मामले बहुत ज़्यादा थे। ऐसे में ये संभावना व्यक्त की जा रही थी शुरू से ही कि कोरोना के मामले हिमाचल प्रदेश में और बढ़ सकते हैं और ऐसा हुआ भी। हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस के जो मामले बढ़े हैं उनकी संख्या अब 80 तक पहुंच गई है। लेकिन मुझे इस बात को लेकर के भी संतोष है कि 80 में से हमारे पास हॉस्पिटल में जो उपचाराधीन है, जो पॉजिटिव केसेस हैं, जो जिनको आइसोलेशन में हमने रखा है, उनकी संख्या 33 है, 33 है। बाकी राज्यों की तुलना में हम इस बात को कह सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश अभी भी बहुत बेहतर है। लगभग साठ हज़ार से ज़्यादा लोग जो हिमाचल प्रदेश के निवासी हैं, दूसरे प्रदेशों में फंसे हैं, वो अपना घर वापस आना चाहते हैं। स्वाभाविक रूप से ऐसे में आशंका व्यक्त की जा सकती है कुछ मामलों में और बढ़ोतरी हो सकती है। फिर भी मेरा आप सबसे इस बात के लिए निवेदन है कि चिंता की कोई बात नहीं, डरने की आवश्यकता नहीं, लेकिन हम सावधानी और एहतियात बरतने के लिए कोई कमी ना छोड़ें। मैं हिमाचल प्रदेश में हाल ही में दूसरे प्रदेशों से जो भाई और बहन हमारे आए हैं उनसे हाथ जोड़ करके विनम्र निवेदन करना चाहूँगा, आप अपने घर आए हैं, आप घर में आने के पश्चात अब सुरक्षित हैं, लेकिन उसके बावजूद आप होम क्वारंटीन में हैं तो होम क्वारंटीन के नियमों का पालन करें। परिवार वालों से भी इस बात के लिए आग्रह करें कि वो भी नियमों का पालन करें। अगर इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में हैं तो उसमें भी आप नियमों का पालन करें। आपके सहयोग की बहुत बड़ी आवश्यकता है। हिमाचल प्रदेश के सभी भाइयों और बहनों की जीवन की रक्षा हमारी जिम्मेवारी है, हम उस जिम्मेवारी का निर्वहन कर रहे हैं और मुझे पूरा भरोसा है, पूरा विश्वास है आप इस संकट की घड़ी में हमारा सहयोग करेंगे। इस बीच में मुझे इस बात को लेकर के खेद भी है कि कोरोना वॉरियर के नाते जो फ्रंट लाइन पर काम कर रहे हैं, जिसमें एक डॉक्टर टांडा मेडिकल कॉलेज का, वो भी संक्रमण की चपेट में आए हैं। एक हवलदार, वो भी पुलिस विभाग में काम करते हुए कोरोना वायरस की चपेट में आए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि उनका स्वास्थ्य बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। मैंने उनसे बात करने की भी कोशिश की, वो दोनों स्वस्थ हैं और उम्मीद करता हूं आने वाले समय में वो ठीक होकर के बाकी लोगों का भी हौसला बढ़ाने में मददगार होंगे। मैं हिमाचल प्रदेश की जनता की ओर से आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी आभार व्यक्त करता हूं कि ऐसे संकट के दौर में एक तरफ जहां कोरोना वायरस के खिलाफ इस लड़ाई को मजबूती के साथ वो लड़ रहे हैं, पूरा देश उनके साथ है, और वहीं दूसरी तरफ आर्थिक दृष्टि से जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करने के लिए उसमें सहयोग देने के लिए हर वर्ग के लिए उन्हें एक बहुत बड़े ऐतिहासिक आर्थिक पैकेज की घोषणा की है, जिसमें 20 लाख करोड़ रुपए जो आज़ाद भारत के इतिहास में सबसे बड़ी राशि है जिसकी घोषणा की है, उसका भी मैं अभिनंदन करता हूं। एक बार फिर से मैं सभी हिमाचल वासियों का आभार व्यक्त करता हूं, जिन लोगों ने अपने सीमित साधनों के बावजूद हर तरह से मदद करने की कोशिश की है। इस संकट के दौर में चाहे वो मास्क बनाने की बात है, चाहे वो राशन देने की बात है, चाहे वो भूखे को भोजन देने की बात है, हर जगह मदद करने की कोशिश की है। उसके लिए भी मैं हिमाचल प्रदेश के सभी भाई बहनों का आभार व्यक्त करता हूं। आप सबके सहयोग और समर्थन की उम्मीद के साथ और इस विश्वास के साथ कि हम सब लोग निश्चित रूप से कोरोना पर जीत हासिल करेंगे। आप सहयोग बनाए रखिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय हिमाचल।
आज केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण ने केंद्र सरकार के 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज के तहत आत्मनिर्भर भारत अभियान से जुड़ी पांचवें और अंतिम चरण की घोषणाएं की। उन्होंने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 12 मई 2020 को राष्ट्र के नाम संबोधन में व्यक्त किए गए विजन का उल्लेख करते हुए कहा कि केंद्र सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज में भूमि, श्रम, तरलता और कानूनों पर विशेष बल दिया गया है। केंद्र सरकार अब मनरेगा के तहत अतिरिक्त चालीस हजार करोड़ रुपए का आवंटन करेगी। इससे कुल 300 करोड़ मानव दिवस का रोजगार सृजित करने तथा ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने में सहायता मिलेगी। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्रों की संख्या में बढ़ोतरी तथा जमीनी स्वास्थ्य संस्थानों में निवेश से स्वास्थ्य पर सार्वजनिक व्यय बढ़ाया जाएगा। सभी जिलों में संक्रामक रोगों के अस्पताल ब्लॉक स्थापित किए जाएंगे। महामारी के प्रबंधन के लिए सभी जिलों और ब्लॉक स्तर के लैब और जन स्वास्थ्य इकाइयों में एकीकृत जन स्वास्थ्य प्रयोगशालाओं द्वारा लैब नेटवर्क और निगरानी को मजबूत किया जाएगा। डिजिटल ऑनलाइन शिक्षा तक बहुमाध्यम पहुंच के लिए पीएमई विद्या कार्यक्रम तथा छात्रों, शिक्षकों और परिवारों के मानसिक स्वास्थ्य एवं भावनात्मक कल्याण के लिए मनोदर्पण कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की गई है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2020-21 के लिए राज्यों की उधार की सीमा तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत करने का फैसला किया है। इससे राज्यों को चार दशमलव दो आठ लाख करोड़ रुपए के अतिरिक्त संसाधन मिल सकेंगे। श्री जयराम ठाकुर ने इन घोषणाओं के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि इससे स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार प्रदान करने और राज्य सरकारों की आर्थिकी को मजबूत करने में मदद मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के माध्यम से अधोसंरचना, युवा शक्ति, मांग प्रणाली और अर्थव्यवस्था को सशक्त करने तथा विकास की दिशा में और आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे।
हिमाचल प्रदेश SDMA Covid 19 state disaster response fund के लिए साई टेक मेडिकेयर प्राइवेट लिमिटेड के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर को आज शिमला में 10 लाख रुपए का बैंक ड्राफ्ट भेंट किया। मुख्यमंत्री ने इस पुनीत कार्य के लिए उनका आभार व्यक्त किया। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज आठ सौ अट्ठानवे लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से 202 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि छह सौ छियानवे लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक 17,431 लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से 16,644 सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल 78 लोगों में इस वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से 40 लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और 31 व्यक्ति उपचाराधीन हैं। इस अंक में इतना ही, कल फिर मिलेंगे। नमस्कार।